हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे CORTYX-6 Tablet के बारे में। देखिए यह जो टेबलेट है इसके अंदर अपन इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर दिया गया है deflazacort 6 मिलीग्राम। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कब और कैसे इस टेबलेट का उपयोग किया जाता है और इस टेबलेट का उपयोग करने के बाद में पेशेंट को क्या-क्या इसके फ़ायदे और क्या-क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। तो आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो देखिए यह जो टेबलेट है CORTYX-6, इसमें जो इंग्रेडिएंट्स दिया गया है deflazacort, यह एक प्रकार से कॉर्टिकोस्टेरॉइड होता है जो कि अपने शरीर के अंदर ग्लूकोकॉर्टिकोइड के स्तर को बढ़ाने का काम करता है। साथ में जो अपने शरीर के अंदर स्वेलिंग पैदा करने वाले जो सबस्टांस होते हैं तो उसके गठन को घटाने का काम करता है। साथ में इम्यूनिटी सिस्टम द्वारा अपने शरीर को डैमेज होने से बचाने का काम करता है। तो अपन बात करें कि आखिरकार किस किस तरह की समस्याओं से पेशेंट को राहत देखने को मिलेगी। तो देखिए यदि कोई पेशेंट उसको किसी कारण से मान लीजिए उसके सीवियर एलर्जिक रिएक्शन हो गया है, मान लीजिए कोई उसने मेडिसिन ले ली है जिसके कारण उसको एलर्जिक रिएक्शन हो गया हो, या फिर अन्य किसी कारण से कोई कीड़ा काट लिया हो जिसके कारण उसको एलर्जिक समस्याएं हो गई हो, तो उससे राहत देखने को मिलती है। या फिर एलर्जिक डिसऑर्डर, मान लीजिए यदि कोई पेशेंट है जिसको स्किन के ऊपर खुजली रहती है या फिर उसको छींकें बार बार आती रहती है, नाक से पानी आता रहता है, मतलब कि एलर्जिक समस्याएं पेशेंट को देखने को मिलती है, तो उससे राहत देखने को मिलती है। साथ में देखिए यदि कोई पेशेंट है जिसको रेस्पिरेटरी डिजीज़ की समस्या है, मतलब कि उसको सांस लेने में दिक्कत आती है, या फिर अन्य किसी कारण से उसको मान लीजिए रेस्पिरेटरी मतलब कि लंग से रिलेटेड कोई समस्या है, तो उसमें यह जो टेबलेट है बहुत ही अच्छा काम करती है, क्योंकि यह जो टेबलेट है एक प्रकार से स्टेरॉइड मेडिसिन है जो कि आपके कार्य करने की क्षमता को बढ़ाने का काम करती है। साथ में देखिए पेशेंट के रूमेटिक डिसऑर्डर्स, मतलब कि कई बार पेशेंट के पेन वगैरह होने लग जाते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई पेशेंट है उसके मसल्स के अंदर पेन हो रहा है, जॉइंट्स के अंदर पेन हो रहा है, या फिर उसके मान लीजिए कई बार देखिए बॉडी के अंदर बोन्स के अंदर पेन होता रहता है, तो यह जो मेडिसिन है आपके जो पेन हो रहा है उसको कम करने का काम करती है। साथ में आप अन्य किसी तरह की कोई और मेडिसिन इस्तेमाल कर रहे हो तो उसकी क्वांटिटी को बढ़ाने का काम करती है ताकि आपको उसमें राहत देखने को मिल सके। यह जो मेडिसिन है स्टेरॉइड मेडिसिन है, इसलिए आप इस मेडिसिन का उपयोग doctor की सलाह लेकर ही करें। साथ में देखिए स्किन से रिलेटेड कोई डिसऑर्डर हो गई, मान लीजिए यदि कोई पेशेंट उसको स्किन के ऊपर किसी तरह की कोई समस्याएं हो गई हो, मान लीजिए स्किन के ऊपर उसके या तो चकत्ते के निशान हो गए हों, या फिर अन्य किसी कारण से उसकी स्किन के ऊपर कोई पपड़ियाँ आ गई हो, या फिर उसके स्किन के ऊपर फंगल इन्फेक्शन हो जाता है जिसके कारण उसके खुजली बहुत तेज़ चलती है, तो उससे उसको राहत देखने को मिलती है। या फिर देखिए आई डिसऑर्डर्स हो गए, मतलब कि आंखों से कई बार पेशेंट को देखने में कमी हो जाती है, या फिर उसकी आंखों के अंदर किसी तरह कोई एलर्जिक समस्याएं देखने को मिलती हैं, तो ऐसी समस्याओं से राहत पाने के लिए इस टेबलेट का उपयोग किया जाता है। यह जो मेडिसिन है नॉर्मली आपको हर मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाती है। doctor की सलाह लेकर आप इस टेबलेट का उपयोग कर सकते हैं। देखिए यह जो मेडिसिन है स्टेरॉइड मेडिसिन है, यह यदि आप इस मेडिसिन के साथ अन्य तरह के कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके काम करने की क्षमता को भी दो गुना कर देती है ताकि आपको उसमें राहत देखने को मिलता है।
थोड़े बहुत आपको इसके साइड इफेक्ट जरूर देखने को मिलते हैं क्योंकि स्टेरॉइड मेडिसिन है, लेकिन आपको इसके फायदे भी बहुत ही अच्छे देखने को मिलते हैं। अपन देखिए इस टैबलेट के कुछ नॉर्मली साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करें तो आपका वेट गेन हो सकता है, भूख में आपको बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, नींद आने जैसी समस्याएं देखने को मिल सकती हैं, या फिर आपको नोजिया वोमिटिंग जैसी आपको समस्याएं देखने को मिल सकती है, या फिर आपको बार बार पेशाब आने जैसी समस्याएं भी देखने को मिल सकती हैं, या फिर आपको अन्य किसी तरह के कोई एलर्जिक समस्याएं हो तो आप इस टेबलेट का उपयोग करना बंद कर दें और अपने doctor के सलाह के अनुसार ही इस टेबलेट का उपयोग करें। रिजल्ट आपको इस टेबलेट के बेहतरीन देखने को मिलेंगे। नॉर्मली यह जो टेबलेट है आपको हर मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाती है। देखिए यदि यह जो मेडिसिन है आपको CORTYX-6 नाम से नहीं मिले तो आप इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स दिया गया है deflazacort 6 मिलीग्राम, इस नाम से नॉर्मली मेडिकल स्टोर से परचेज कर सकते हैं। मेडिकल स्टोर वाला अन्य ब्रांड के आपको यह जो टेबलेट है दे देगा। देखिए अपन इस टेबलेट की डोज के बारे में बात करें तो डोज पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए डिसाइड की जाती है। यह जो टेबलेट है आपको नॉर्मली अलग अलग क्वांटिटी के अंदर मिल जाती है, जैसे कि वन एम जी के अंदर, सिक्स एम जी के अंदर, एटीन एम जी के अंदर, थर्टीन एम जी के अंदर। तो पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए इनकी डोज डिसाइड की जाती है। नॉर्मली आप एडल्ट पर्सन हो और आपको कम समस्या है तो दिन में केवल आप सिक्स एम जी की टेबलेट एक टेबलेट ले सकते हैं। यदि ज़्यादा समस्या होती है तो डॉक्टरों द्वारा सुबह और शाम भी आपको यह जो टेबलेट है लेने की सलाह दी जाती है। तो देखिए मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है CORTYX-6 Tablet के बारे में कि कब और कैसे इस टेबलेट का उपयोग किया जाता है और इस टेबलेट का उपयोग करने के बाद में पेशेंट को क्या क्या इसके फायदे और क्या क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। तो मैंने आपको सारी जानकारी इस वीडियो में दे दी है। तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली तो यार वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना और चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी हम अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।